Hi friends, welcome back to my channel V beauty art and ideas में स्वागत है आपका। यहाँ पे मैंने ऑनलाइन में कुछ प्लांट्स मैंने परचेस करी हूँ, हम इसे ओपन कर लेंगे। तो अगर आप ऑनलाइन में नहीं परचेस कर रहे तो हमारे पास कुछ ज़्यादा ऑप्शन नहीं रहते, सिर्फ हमें फ़ोटो देख के ही परचेस करना पड़ता है। कभी-कभी तो ऐसा हो जाता है कि हम घर पे आ, आने के बाद इसे ओपन करके ही देख सकते हैं एग्जैक्टली हमें क्या मिला है, या तो फिर पौधे हेल्दी नहीं होते, सूख जाते हैं। इससे तो अच्छा है कि आप घर के पास के नर्सरी से प्लांट्स ख़रीदें, अगर नहीं मिलते तभी आप ऑनलाइन में परचेस करें। अगर आप घर के पास के नर्सरी से इन प्लांट्स को परचेस कर रहे हैं तो फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाएंगे। और दूसरी बात, जितना बड़े हो सके उतने बड़े स्टिक्स ख़रीदने के लिए देखिए, और उन स्टिक के ऊपर रूट्स भी निकल के आते हैं तो उन चीज़ का भी ध्यान रखना है। आप थोड़ी सी मट्टी हटाकर भी देख सकते हो नीचे रूट्स निकले हैं या नहीं निकले हैं। अगर रूट्स निकल गए तो काफ़ी अच्छा होता है, क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, जल्दी जल्दी ये ग्रोथ करके आपको फल देंगे। इन्होंने बाहर के साइड ही नहीं अंदर की साइड से भी काफ़ी अच्छे से पैकिंग करे सो, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं आपको पास से दिखा देती हूँ, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कांटे हैं इसके ऊपर, वो कांटे भी बहुत शार्प है। ये स्टिक काफ़ी अच्छी हेल्दी है और तीनों स्टिक काफ़ी अच्छे हैं। ये तीन से चार महीने की स्टिक हो सकती है। यहाँ पे मैं आपको पेपर हटा के भी दिखा देती हूँ, क्योंकि इन्हें पैक करने के पहले इन लोगों ने इसे अच्छे से पानी दे के प्लास्टिक के बैग में पैक कर दिए सो ताकि ये सूखे नहीं। आप ऊपर की साइड में फ़ोटो में देख सकते हो, इस तरह के तीन तरह के हमें ये ड्रैगन फ्रूट देने वाले हैं स्टिक, ये तीनों अलग-अलग कलर के हैं। तो मेरे स्टिक काफ़ी हेल्दी है, तो मैं इन्हें किस तरह की खाद देती हूँ और कितना पानी देती हूँ उसके भी वीडियो मैं जल्दी ही अपलोड करने वाली हूँ। अब यहाँ पे देख सकते हो ये काफ़ी अच्छे से और हेल्दी में ग्रोथ कर रहे हैं। इन दोनों स्टिक को मैंने थ्रेड से बांध रखी हूँ, क्योंकि इतने में ही ये थोड़ा सा क्रॉस चले जा रहे थे, इसलिए मैंने थ्रेड से बांधी हूँ। ये भी देख सकते हो कितनी अच्छे से ग्रोथ हो रही है। इन प्लांट्स को हमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है। तो मेरी आने वाली वीडियो देख सकते हो कि मैं इसे किस तरह से लगाई हूँ। और ये विंटर सीज़न में काफ़ी अच्छे से जल्दी ही ग्रोथ करते हैं और अच्छे से लग जाते हैं। यहाँ पे मेरा एलोवेरा का भी झाड़ देख सकते हो आप, ये भी काफ़ी अच्छे से ग्रोथ कर रहा है। मैं खाद अपने पौधों के लिए घर पे ही बनाती हूँ, आप देख सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना, बेल आइकॉन क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर देना। फिर नई वीडियो के साथ फिर जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।